हेलो दोस्तों, KLD classes में आप सभी का स्वागत है। मैंने कल ही आपसे कहा था कि एक ऐसा वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा नेपाल देश, उसके साथ साथ अलग देशों के लिए भी, कि जहां से आपको कुछ न कुछ सीखने को मिलेगा। उस महिला की कहानी जिसने बदल कर रख दिया नेपाल देश की कहानी। कोई महिला अगर दूसरे देश से आकर कोई बड़ा काम कर दे तो उसके बारे में बात करना और लोगों को जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है उस देश के लिए। और जिस देश की यह महिला है उसके साथ साथ अलग देशों के जो लोग कुछ सीखना चाहते हैं, कोई प्रेरणा लेना चाहते हैं, कोई सामाजिक कार्य कहीं पे कोई काम करने वाले हों। अमेरिका देश के न्यू जर्सी राज्य में एक छोटा सा नगर है मेंदमबोरो। छोटा है मगर बहुत ही प्यारा स्थान है। करीब 10 वर्ष पहले इस स्थान पे जो ये आपका मेंदमबोरो, यहाँ पे 5000 लोग यहाँ पे रहते थे, क्योंकि यहाँ पर सुविधाएं, शांति और सुकून का माहौल होने के कारण यहाँ अमेरिकियों को बसने के लिए खींचा करता है। इसी नगर में स्टीव और नैन्सी डायने के घर नवंबर 1986 को एक बेटी का जन्म होता है और इसका नाम रखा जाता है मैगी डायने। यहाँ पे ये इमेज लगाया गया है, तो ये है मैगी डायने जिसके बारे में आज हम विस्तार से बात करने वाले हैं। इनके पिता ने फूड स्टोर पर मैनेजर की नौकरी इसलिए छोड़ दी ताकि अपनी बच्ची के पालन पोषण में कोई कमी ना रह जाए, और इनकी माँ रियल एस्टेट क्षेत्र में काम करती रही। मैगी डायने के दो और बहनें थीं। वर्ष 2005 में वह हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी कर चुकी थी और आगे ग्रेजुएशन करने के बारे में सोच ही रही थी कि अमेरिकी शिक्षा व्यवस्था में अपने बच्चों को इन दोनों के बीच में गैप ईयर का एक अवसर देता है कि इसके बीच में आपको इतना समय दिया जाता है, आप जाके दूसरों देशों में या कुछ भी आपको सीखना है आप सीख सकते हैं, ताकि वे इस अंतराल में देश दुनिया को देखें, समझें या कोई और अनुभव को प्राप्त करना चाहती हैं तो प्राप्त कर सकते हैं। ये अमेरिका में ऐसी व्यवस्था वहाँ पे कर दी गई है। मैगी उस समय अर्थात 2005 में 19 वर्ष की थी। उन्होंने लीप now संगठन, एक अमेरिका में चलता है जो ट्रैवलिंग कराता है, जिससे अलग अलग देशों में आपको घूमना है, लीप now संगठन के साथ यात्रा करने का फैसला किया। वह सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया गई, फिर फिजी देश होते हुए भारत पहुंची। इन्होंने अपनी योजना में एक सेमेस्टर को भारतीय अनाथालय के अनुभव से भी जोड़ रखा था। भारत में ही मैगी को नेपाली बच्चियों से मुलाकात हुई, क्योंकि उस समय वहाँ पे जैसे 2005 के सेशन या 1996 से ही 2005 तक नेपाल में सिविल वार या गृह युद्ध चल रहा था, जिसके कारण से लोग जहाँ पे भी उनको जगह मिल रहा था, जैसे भारत और नेपाल की जो बॉर्डर है वो खुली है, तो लोग यहाँ पे आने की कोशिश कर रहे थे और आए भी थे। तो उसी के बारे में बताया गया है कि भारत में ही मैगी को नेपाली बच्चियों से मुलाकात हुई। वर्षों के पहले हुए गृह युद्ध में से बच्चे नेपाल से भारत चले आए थे। बच्चों से जब मैगी ने बात किया तो बच्चों ने उनसे कहा कि दीदी आप हमारे देश नेपाल चलो, हमारे गांव भी देखो ना, जिस तरह से आपने ऑस्ट्रेलिया की यात्रा की, फिजी की यात्रा की, आपने भारत की यात्रा की, भारत के अनाथालयों में गया जहाँ पे बच्चे रहते हैं वहाँ पे गए, इसी तरह से आप नेपाल में भी चलिए। ऐसे नेपाली बच्चों की मांग थी इस जो मैगी डायने हैं। नेपाल में जब हालत कुछ सुधरा तो एक युवती के साथ मैगी नेपाल देश जा पहुंची। वह हिमालय की गोद में बसा बहुत ही खूबसूरत गांव था। गांव के पास से ही एक नदी बहती थी। ईश्वर ने इस भूभाग पर अपना सब कुछ दे रखा था, लेकिन इंसानों को नहीं बल्कि प्रकृति को दे रखा था। आपसी तनाव के कारण नेपाल को इस गांव में समस्या ही समस्या नज़र आ रही थी, चाहे वो मंदिर हो, मस्जिद हो, इसके साथ साथ सभी धार्मिक स्थलों पर आग लगी हुई थी, लोगों के द्वारा उसे कब्जा कर लिया गया था। जिस लड़की के साथ मैगी उस गांव में पहुंची थी उसके घर को भी विरोधियों ने अपने कब्जे में ले लिया था। मैगी ने अपने स्कूली शिक्षा में कभी पढ़ा था कि जब भी कहीं पे जंग छिड़ती है या अराजकता फैलती है तो उसका सबसे ज़्यादा नुकसान औरतों और बच्चों को चुकानी पड़ती है। यह सब एक नंगे सच के रूप में उनके सामने था, जैसा वो कभी इस तरह से पढ़ी थी, चाहे वो हाई स्कूल के किताब में या अलग अलग स्थानों पे जैसे कहानियों के माध्यम से भी सुनने को मिलता है। मैगी ने देखा कि बच्चे शहरों में हथौड़े पकड़े पत्थर तोड़ रहे थे। यह सब देखकर मैगी का युवा मन बहुत ही दुखी हो गया। तभी एक दिन उनकी मुलाकात हेमा से हुई, जो नेपाल की मात्र 7 वर्ष की मासूम सी बच्ची थी, जो बचपन में पत्थर तोड़ना और कचरा बटोरने में अपना जीवन बिता रही थी। वह बहुत ही प्यारी बच्ची थी। मैगी ने जब उसको देखा और हमेशा ही वह नेपाली भाषा बोलती थी। मैगी बताती हैं कि जब भी उसे वह देखती थी उसी में खो जाती थी और उनकी अंतरात्मा बार बार यही कहती थी कि हमें पता है कि दुनिया में करोड़ों हेमाएँ होंगी, सोचती हूँ कि मैं सबके लिए भले ही कुछ ना कर सकूँ, पर क्या इस एक लड़की की ज़िंदगी नहीं बदल सकती हूँ। मैगी ने इसके बाद हेमा को लेकर स्कूल गई और उसकी फीस के रूप में $7 जमा किए। उन्होंने हेमा को स्कूल ड्रेस दिलाया, किताबें और दूसरी ज़रूरी सामान भी, जो दूसरी ज़रूरी सामान होते हैं सभी उस समय उन्होंने प्रेजेंट कराया, ताकि वह बगैर किसी एहसास के कमतरी के स्कूल में पढ़ सके। इस काम से मैगी को एक अजीब सी खुशी मिली। फिर तो जैसा उन पर परोपकार का नशा सवार हो गया कि जैसे होता है कि एक कदम अगर आप बढ़ाते हैं तो आगे और कदम बढ़ाने के ऑटोमेटिक बढ़ने शुरू हो जाते हैं। सोचा अगर मैं एक बच्ची की मदद कर सकती हूँ तो 5 की क्यों नहीं। फिर यह तो आंकड़ा बढ़ता ही गया, 5 से 10, 10 से इस तरह से 1000, इस तरह से आगे बढ़ता गया और आज यह आंकड़ा लाखों में पहुंच गया, जिसके माध्यम से मैगी डायने मदद करती हैं। वह बेचैन हो उठी। उन्हें अनाथ बच्चों की खातिर एक घर, उनके लिए भोजन, किताब, कापी जो होते हैं, कपड़े आदि सामानों की व्यवस्था के लिए पैसों की ज़रूरत थी, जो इस समय इनके पास यहाँ पर नहीं थी, क्योंकि वो तो अमेरिका से बहुत ही पहले निकली थी, जैसे अलग अलग देशों की यात्रा करके यहाँ नेपाल में पहुँची थी। लेकिन सबसे अच्छी बात ये रही कि जब मैगी हाई स्कूल की पढ़ाई कर रही थी तो पार्ट टाइम जॉब करके इन्होंने करीब $5000 अपने पास जमा कर रखे थे। लेकिन वो इस समय यहाँ पे नहीं थे, वो वहाँ पे उनके घर पे थे। मैगी ने अपने घर अमेरिका में अपने माता पिता से फ़ोन पर बात किया और यह धन को मंगवाया। हजारों किलोमीटर दूर इनके माता पिता दुखी तो हुए, लेकिन बच्ची के द्वारा उठाए जा रहे जो कदम, एक इस तरह से परोपकार की जो भावना थी, बच्चों को उठाना और इस तरह से उनको एजुकेशन से जोड़ना, जो पत्थर तोड़ रहे थे, कचरा बटोर रहे थे, उनको एजुकेशन में जोड़ना, ये सबसे बड़ी बात थी। इसके कारण से उनके माता पिता काफ़ी खुश थे। पैसा हाथ में आते ही मैगी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा, क्योंकि उनकी ज़िंदगी को एक दिशा, एक डायरेक्शन मिल गया था कि हमारा जो जीवन है वो किसके लिए, हमें क्या करना चाहिए, परोपकार के लिए करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए। जब आपको समझ में आएगा तो आपका जीवन वहीं से बदलना शुरू हो जाएगा। अपनी कोशिशों से मैगी ने हजारों डॉलर और जुटाए और सुरखते घाटी में एक ज़मीन खरीदा। वर्ष 2010 में इन्होंने कोपिला वैली स्कूल की स्थापना की। आज इस स्कूल में जो बच्चे हैं, जो लाखों बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं, ये आप इमेज देख रहे हैं, ये वही स्कूल है जो इन्होंने 2010 में खोला था और उसे स्थापित किया था। इन बच्चों में से कई ऐसे परिवार के थे जो अपने पूरे या खानदान के पहले बच्चे थे जिन्होंने स्कूल का चेहरा देखा था। स्कूल के साथ ही इनकी संस्थाएं अलग अलग कामों के माध्यम से आज नेपाल देश की भला कर रही है। मैगी की एक जैविक संतान भी है, मगर वह कई अनाथ बच्चों की कानूनी रूप से आज मां बनी हुई हैं। CNN ने उन्हें वर्ष 2015 की बात किया जाए तो 2015 में उन्हें हीरो ऑफ the year का पुरस्कार भी प्रदान किया है। इनकी एक संस्था है, अगर आप उसमें कुछ डोनेशन देना चाहते हैं, कोई मदद करना चाहते हैं, चाहे आप नेपाल के हों, भारत के हों, किसी भी देश के हों, तो आप इसमें डोनेशन दे सकते हैं। तो इनकी जो संस्था है वो है आपका ब्लाइंक now foundation, 2007 में स्थापित किया गया था। आप उसे जाकर गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये इनकी वेबसाइट है। यहाँ पे आप जाके इन्फॉर्मेशन एक बार ज़रूर इस वेबसाइट पर लॉगिन करके इन्फॉर्मेशन एक बार देख लीजिएगा कि कैसे काम करता है। अगर कोई यहाँ पे एडमिशन दिलाना चाहते हैं आप अपने बच्चों को तो आप दिला सकते हैं और क्या पूरा प्रोसेस है। इसके साथ ही इनको कई और अवार्ड मिल चुके हैं, जैसे 2008 में Cosmo gear of the year, 2009 में ग्रैंड पुरस्कार, 2012 में फोर्ब्स 400 या कह सकते हैं कि 400 में इनका नाम आया था। 2013 में फोर्ब्स से इनको पुरस्कार मिला है। इसके साथ सबसे बड़ा पुरस्कार अगर माना जाए तो इनके जीवन में जो दलाई लामा जी ने दिया था 2014 में, अनसंग एक पुरस्कार होता है, अनसंग हीरो ऑफ कैंपेशन, जो दलाई लामा जी के द्वारा दिया गया था। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि एक दूसरे देश की महिला ने कैसे आके नेपाल की मदद की, नेपाल देश की बच्चों का जो पढ़ना और इस तरह से पढ़ना उनके जीवन में कभी इस तरह से अनुभव नहीं किया गया था या उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि हम कभी भी अपने जीवन में स्कूल को देख पाएंगे। उन्होंने उस बच्चों को जीवन को बदला और अभी भी लगातार उन बच्चों के बदलने की कोशिश कर रही हैं, उनके जीवन को बदलने की कोशिश कर रही हैं और लगातार नेपाल देश की मदद कर रही हैं। और इनकी अन्य संस्थाएं जल्दी खुलने वाली हैं जो अलग अलग देशों में भी ऐसी ही मदद करेंगी। इसी प्रकार से बने रहिए। आप ज़रूर एक बार इनकी जो वेबसाइट हमने बताया है उस पर जाके लॉगिन करके इनके बारे में इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार से बने रहिए। बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD classes की ओर से धन्यवाद।